Hello everyone, I am Vipul Joshi, I am the honor of Sun, Moon, Soul. Good morning. हम जब कोई भी जगह पर विजिट करते हैं, suppose hospital में जाते हैं, किसी के गर पे जाते हैं, किसी शॉप में जाते हैं, so many time we feel के भई हम बीमार जैसे फील करते हैं, weak हो गए, negative हो गए, lower हो गए, ऐसा क्यों होता है? because हर जगह, चाहे हो आपका गर हो, आपकी office हो, बहुत सारे लोग वहाँ पर daily के transaction कर रहे हैं, अब इनसान जो आपको face के ओपर खुश दिखता है, बट उसके अंदर से क्या है चीज, उसके अंदर thought process क्या चल रहा है, उसके emotional patterns क्या है, वो जो भी है, वो पूरे environment में subconsciously छोड़ता रहता है, जो उसको खुद को भी नहीं पता है, so when more negative people, lower people आपके साथ transaction करते हैं, तो वो space वैसी हो जाती है, अब हम space की cleaning रोज करते हैं, बट ये जो transaction से उसकी cleaning नहीं करते हैं, तो इसको clean करने के लिए ही, एक concept हम लेकर के आया है, that is called spiritual house cleaning, ये cleaning करने से फाइदा क्या होगा आपको, कि suppose जब भी हम success नहीं होते life में, तो हम किस्मत को ही दोस्त देते हैं, बट ऐसा नहीं है, suppose आपको कहीं पर जाना है, तो उसके लिए आपके पास अच्छा vehicle है, आपको road भी पता है, आप drive भी अच्छा कर लेते हैं, बट आप वहाँ तब कब पहुँच पाओगे, जब आपको traffic नहीं मिलेगा, road clear मिलेगा, तो life में जब goals achieve नहीं हो रहा है, तो that means road आपको clear नहीं मिल रहा है, यह जो spiritual house cleaning का process है, वो roads के obstacles हटाएगा, जो आपके life को success बनाएगा, तो यह process आप कहीं पे भी करा सकते हो, खुली जमीन हो, आप जहां पे रहते हो, या तो आपको नहीं प्रोपर्टी पर्चेस करना चाहते हो, रेंट पे लेना चाहते हो, उसका सबसे पहले spiritual house cleaning कराएगे, and after that you can see the difference in your life, for more details you can communicate with us, divine blessings to all of you,